Hello everyone, welcome to Sumedh tutorial. Today I am going to discuss about type of placentation. The placentation are of different type, namely marginal, axial, parietal, basal, central and free central. तो मैं जो आपको इसकी ट्रिक बताऊंगी, इस ट्रिक से आप कभी नहीं भूलोगे इसकी एग्जाम्पल को एंड इसकी सीक्वेंस को। तो स्टार्ट करते हैं। Marginal, axial, parietal, free central, basal. तो इन सीक्वेंस को आप कैसे याद रख सकते हैं? एम ए पास फिर भी बवाल। तो M for marginal and M A and A for axial and P for parietal pass and free central फिर भी एंड बवाल मीन्स बेसल। तो एम ए पास फिर भी बवाल, तो आप इसे नोट कर लो। ओके, तो मार्जिनल के एग्जाम्पल को आप कैसे याद रख सकते हैं? तो मार्जिनल की क्या हो जाएगी, आप फिगर के थ्रू भी आप देख सकते हो कि फिगर में क्या है, पी की फिगर है, तो मार्जिनल की जो एग्जांपल होगी पी होगी। एंड इस ट्रिक से भी आप याद रख सकते हैं मध्य प्रदेश, तो Madhya means marginal and Pradesh means P, तो मध्य प्रदेश इसकी जो ट्रिक है मध्य प्रदेश होगी, तो मार्जिनल एंड पी। ओके, तो जो नेक्स्ट है एक्सियल। एक्सियल के एग्जाम्पल को आप कैसे याद रख सकते हो? तो एक्सियल आप फिगर से देख रहे हो कि इसकी जो फिगर होती है, तो इनकी जो एग्जांपल होती है टोमेटो और लेमन एंड चाइना रोज। तो टोमेटो को आप जब कट करोगे एंड लेमन को कट करोगे तो उसके सेंटर में क्या होती है, सीड होती है। तो इस तरीके की अरेंजमेंट जो होती है वो एक्सियल में देखने को मिलती है। तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं। एंड इसकी जो ट्रिक है एक्सियल मीन्स ए सी तो लग्जरी लोग के पास होती है, तो एसी तो लग्जरी लोग के पास होती है। तो A for axial and C for China rose and तो means tomato and luxury means lemon. Okay guys, तो आप इसको नोट करते जाओ। एंड नेक्स्ट जो है पेरिएंटल, तो पेरिएंटल की एग्जांपल को आप कैसे याद रख सकते हैं? तो पेरिएंटल की एग्जांपल जो है वो क्या है, तो इसको भी आप याद रख सकते हैं कि जो एम ए पास, तो M for M for mustard and A for argemone, M A and pass means parietal. तो एम ए पास से इस इसके एग्जांपल को आप याद रख सकते हो। एम ए पास तो pass means parietal and M A means marginal and argemone, mustard and argemone. Okay, and next जो है फ्री सेंट्रल, तो फ्री सेंट्रल की एग्जांपल जो है डायटम एंड प्राइम रोज। तो इसकी जो ट्रिक है, तो इसकी जो ट्रिक है दुर्गा पूजा फेस्टिवल। तो Durga means diatom and Puja means primrose and festival means free central. तो दुर्गा पूजा फेस्टिवल, तो इस इस ट्रिक से आप इसे याद रख सकते हैं। एंड एक और जो ट्रिक है, आप जो व्हाट्सएप पे जो प्रोफाइल पिक लगाते हो तो उसे आप डीपी कहते हो, तो डीपी फेस डीपी। तो फेस, फेस को आप याद रख सकते हो, free central means face, F for face, and जो डीपी होती है, डीपी में आपको फेस दिखती है, तो डीपी क्या हो जाएगी, फेस एंड डीपी। तो इससे भी आप कोरिलेट करके इसे याद रख सकते हैं। ओके गाइस, तो जो नेक्स्ट है बेसल। तो बेसल को आप कैसे याद रख सकते हैं? बेसल की जो एग्जांपल है सनफ्लावर एंड मैरीगोल्ड। तो इसमें क्या है, board marker, board marker screen. तो जो बोर्ड होती है उस पर लिखने के लिए मार्कर की ज़रूरत होती है एंड स्क्रीन, अ, जो होती है बोर्ड की, तो बोर्ड की, बोर्ड मीन्स बेसल एंड, अ, जो मार्कर होती है उसके, उसका मतलब मैरीगोल्ड एंड जो स्क्रीन होती है मीन्स सनफ्लावर। तो बोर्ड मार्कर स्क्रीन। तो इस, अ, जो ट्रिक है ये इस ट्रिक से आप याद रख सकते हो। तो आप इस सारे ट्रिक को नोट कर लियोगे ना, तो नोट कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके नोट कर लो। एंड ये आई होप गाइस कि आपको ये ट्रिक जो है पसंद आई होगी, आपको इस ट्रिक से अच्छे से याद हो जाएगी और ये ट्रिक से आप कभी नहीं भूलोगे। तो अगर आप चाहते हो गाइस कि, अ, eleven twelfth and B S C level तक की biology lecture and tips and trick related video, motivational video, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.